नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दाइबटीज जैसे भ्यंकर रोग को जड़ से खतम करते हैं ये चार घ्रेलू नुस्के मास्तर साथ दिन में कर देंगे दाइबटीज को जड़ से खतम दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वाकत है दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे घ्रेलू उपायों के बारे में बताएंगे जिनें अपना कर आप डाइबटीज जैसे भ्यंकर रोग को हमेशा के लिए जड़ से खतम कर सकते हैं दोस्तों, डाइबटीज एक ला इलाज बिमारी है इसका कोई भी स्थाई इलाज नहीं है इसे केवल कंट्रोल किया जा सकता है ज़िए डाइबटीज की बिमारी काफी समय से आपको है तो यह आने वाले समय में भ्यंकर रोग ले सकती हैं इससे सरीर का बलड सुगर बढ़ने से सरीर के अन्ने अंग प्रभावित होना सुरू हो जाते हैं और यह गैंगरीन का रूप भी ले लेती हैं दोस्तों, कुछ आईबवेदिक उपाई हैं जिनसे आप डायबटीज जैसे नासूर रोग को कंट्रोल में रख सकते हैं अपने बलड सुगर को बढ़ने से रोग सकते हैं तो चलिए दोस्तों जानते हैं इन घरेलो उपाईउं के बारे में जिनसे आप डायबटीज के बिमारी से हमेशा के लिए छुटकारा पासकते हैं तुलसी के पत्तों का इस्तमार दोस्तों, डायबटीज का इलाज करने के लिए आप तुलसी के पत्तों का परियोग कर सकते हैं इसलिए दोस्तों diabetes से छुटकाना पाने के लिए अपने आहर में तुलसी के पत्नों को आपको जरूर सामिल करना चाहिए दालचिनी का पाउडर दोस्तों blood sugar को control करने के लिए आप दालचिनी को व्योग कर सकती है ये भी आपके लिए एक रामबान ओस्ती है इसके लगातार सेवन से आपका blood sugar control में आ जाता है इसके लिए दालचिनी को बारीक पीस कर इसका पाउडर बना ले अब रोजाना गरम पानी के साथ इस पाउडर का सेवन करें ऐसा करने से भी आपकी diabetes control में आ जाएगी दोस्तों इसका अधिक सेवन आपके लिए हनिकारक होता है इसलिए जब भी आप दालचिनी को प्यों करें तो उचित मातरा में ही करें सहजन की पतियां रोजाना सुवे सहजन की पतियों का रस निकाल कर पीने से आप diabetes रोग से हमेशा के लिए छुटकारा पासकते हैं यह बलड सुगर को control करने में बहुत ही कारकर उपाई है इसलिए जब भी इसको प्यों करें तो सुवे खाली बेटा को करना चाहिए जामून का बीज यदि आप अपने आहर में जामून के बीजों को सामिल कर सकते हैं तो आप diabetes से हमेशा के लिए छुटकारा पासकते हैं इसके लिए आप जामून के गुटलियों को पीस कर इसका पाउडर बना कर इसे इस्तमाल कर सकते हैं आप एक चमच पाउडर का सेवन रोजाना सुवे गरम पानी के साथ कर सकते हैं इससे आपका ब्लड सुगर बहुत जल्द कंट्रोल में आ जाएगा तो दोस्तों आप भी इन चार उपायों के प्रयोग से इस अपने सुगर के रोग से चाहे आपका सुगर करो कितना भी पुराने से पुराना हो दस साल पुराना हो बीस साल पुराना हो तेस साल पुराना हो तीन सो सुगर हो या चार सो सुगर हो किसी भी सुगर लेवल को आप कंट्रोल कर सकते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे तो प्लिस लाइक और सेर ज़रूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का आइकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वीडियो की नोटिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों